सेबी ने आईपीओ में निवेश करने रिटेल निवेशकों को शेयर एलॉट न होने के चलते होने वाले नुकसान की भरपाई के लिए कहा है। सेबी का कहना है कि ऐसा नहीं होने से निवेशकों को नुकसान होता है। सेबी ने इसके अलावा कहा है कि अगर निवेशक को आईपीओ में शेयर न मिलने के कारण पैसा वापस मिलने में पंद्रह दिनों से ज्यादा का समय लगे तो पंद्रह फीसदी ब्याज के साथ उसकी क्षतिपूर्ति की जानी चाहिए। इसके अलावा सेबी का कहना है कि अगर उसे लगता है कि निवेशक के साथ न्याय नहीं हुआ है तो वह एक्शन भी ले सकती है। निवेशकों को क्षतिपूर्ति के फ्रेमवर्क बनाने की तैयारी सेबी निवेशकों को होने वाली क्षति के लिए फ्रेमवर्क बनाने की तैयारी में है। इसमें उन निवेशकों के भी नुकसान की भरपाई की बात है जिन्हें आईपीओ में आवेदन के बाद भी शेयर एलाट न हो पाए हों। सेबी का कहना है कि इसके लिए यूनिफॉर्म पॉलिसी की जरूरत है। इसमें निवेशकों को न्यूनतम क्षतिपूर्ति कैसे मिले यह साफ साफ होना चाहिए। कई तरीकों से देखना होगा न्यूनतम क्षतिपूर्ति का मामला। सेबी का कहना है कि निवेशकों को न्यूनतम क्षतिपूर्ति की गणना में कई फैक्टर को देखने की जरूरत है, जैसे शेयर न मिलने से उसको कितना अपॉर्चुनिटी लॉस हुआ, इसके अलावा आईपीओ कितने गुना सब्सक्राइब हुआ और किसी कैटेगरी में कितने गुना सब्सक्राइब हुआ। इसके अलावा निवेशक को शेयर अलॉट होने की कितने फीसदी संभावना थी और पहले दिन शेयर का लिस्टिंग गेन कितना रहा। हालांकि सेबी के अनुसार अगर शेयर की लिस्टिंग इश्यू प्राइस से कम पर होती है तो निवेशक को कोई मुआवजा नहीं मिलेगा। को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लाती रहूंगी। आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करें। तो अब मैं चलती हूँ, नई वीडियो के साथ दोबारा लौटूंगी। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।